नमश्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी को स्वागत है, मेरे नाम निधी है दोस्तों हमारे दोनों ही पड़ोस, हमारे East में China और West में Pakistan के साथ हमारे सम्बंदों के बारे में पुरी दुनिया को जानकारी है और हम भी जानते हैं कि पिछले कुछ समय से जो tensions हैं वो बढ़ी ही है, वो aggravate ही हुई है ऐसे में US Intelligent Report में खुलासा हुआ है कि एक युद्ध हो सकता है ये युद्ध भारत और पाकिस्तान के बीच में भी हो सकता है और भारत और चाइना के बीच में भी हो सकता है अब जो situation फिलाल हमारे borders पर है, international borders पर है, दोनों ही तरफ उसके बारे में हम जानते हैं चाहे वो deployment of troops हो, या फिर movement हो, या infiltration को रोकने के लिए जो हमारे तरफ से प्रयास किये जाते हैं वो हो, ये situation को aggravate करते हैं on both the sides अब इस report में क्या खुलासा हुआ है, इस report में क्या आधार दिया गया है, क्या कारण बताए गये है आज के session में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं, शुरुबात करते हैं with the news तो US internal fears armed conflict between India, Pakistan and India, China US internal flags, India, China tensioned at Chinese military villages mushroom near borders इसके बारे में हमने पहले भी एक session में बात की थी, जहांपर ना केवली ये जो villages हैं ये आए हैं, बलकि यहांपर occupancy भी शुरू हो गई है चलिए, तो America की जो intelligence community है, उसने law makers को बताया कि उनको डर है कि जो tension है between India, Pakistan और India, China वो बढ़ सकती है और इस increased tension के चलते, there can be a conflict between these countries अगर हम background की बात करें, भारत चाइना के, तो situation जो है हमेशा से ही लगभग ऐसी रही है बीच में थोड़ा सा एक break आया था, after 1975, लेकिन 2020 में जो एक conflict हुआ था between China's People Liberation Army, PLA, and Indian Army in the Eastern Ladakh उसके बाद से बहुत बार ऐसा हुआ है कि दोनों ही देशों की armies आमने सामने आई है दोनों ही countries ने 50,000 से जादा soldiers को deploy किया हुआ है on each side of LAC, line of actual control जो है, जहाँ पर these army personals are equipped with equipments, arms and gear, मतलब हम तयार हैं, दोनों ही तरफ से, तयार ही पूरी है और हाल ही में भारत ने redirect किये है 10,000 soldiers from our western front to China border टाकि हम secure कर सके the stretch in Uttrakhan and Himachal also, ये recent news है हम सभी इस के बारे में जानते है आगे इसमें क्या कहा गया है, क्या इसका background दिया गया है, क्या इसमें apprehensions है उन सब चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं अगर आप description box में दिये गए लिंक को fill करते हैं या फिर ही जो number दिया गया इस पर call करते हैं और एजुकेटर नेम में आप लिखी ढाका यूज करते हैं तो आपको इसकाउंट मिल जाएगा these are the courses that we'll be starting, इसके अलावा आपको हमारे offline centers में बहुत सारी और भी facilities मिलती है जैसे you get one-on-one mentorship sessions, इसके अलावा doubt clearing sessions मिलते हैं आपको educators के साथ free wifi library जैसी facilities मिलती है, current affair courses चलते है current affair का capsule course अलड़ी start हो चुका है, जो तिवारी house, जो पूसा रोड पर है हमारा center उसमें कि offline online दोनों ही module में आपको मिल जाएगा, यहाँ पर interactive classes होंगी, doubt clearing आपकी यहीं पर हो जाएगी, top educators including अनुरुद सर आपको यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं in classes में, यह 60 घंटे का duration है, इस course का, because it's a crash course 24 को ध्यान में रखते हुए, जिसमें 24 से 25 lectures आपको मिलने वाले हैं, ठीक है, कोई भी जानकारी के लिए, आप description में देगा numbers को call कर सकते हैं, या फिर आप मुझे telegram पर भी message drop कर सकते हैं, जो 24 की general threat assessment आई है, इसकी according, report में indicate किया है कि Beijing की जो intention है, to maintain large troop deployments, बहुत सारे soldiers, बहुत सारी army वहाँ पर deploy करना, और जो random encounters होते हैं, इससे एक misconception हो सकता है, एक misunderstanding हो सकती है, और यह कहीं ना कहीं escalate कर सकता है, armed conflict को with India, मतलब obviously हम में लगेगा कि यह जान पूछ कर ऐसा कर रहे हैं, तो हम भी retaliate करेंगे, हमारी तरफ से भी reaction आएगा है, यहां से situation escalate हो सकती है, यहां पर इस report में Beijing को describe किया गया है, कि वो expand कर रहा है अपने global covert influence posture को, मतलब वो secretly अपनी जो पकड है, पहुँच है, उसको बढ़ा रहा है, और यह ऐसा किया जा रहा है, पूरे विश्व भर में ऐसा किया जा रहा है चाइना के द्वारा, and it is in alignment with the objectives of Chinese Communist Party, इसके अलावा assessment में आगे कहा गया है, कि चाइना फिलाल is focusing on establishing overseas military bases at multiple locations, अलग-अलग जगाओं में, जिसमें वो श्रिलंका और पाकिस्तान उसके main centers हम कह सकता है, इसके बारे में हम जानते ही है, और उद्देश के है, उद्देश है to project power and protect China's interest abroad, मतलब जो Indian Ocean region है वहाँ पर भी हम influence देख रहे है, इसके अलावा भी China ऐसा कर रहा है, यह report में भी कहा गया है, इसके अलावा report note that Beijing will focus on building a fully modernized national defense and military force by 2035, इसकी तरफ भी प्रयास कर रहा है, जिसमें कि People Liberation Army जो है, यह world class military बन जाएगी 2049 तब, तो मतलब increase किया जा रहा है, अपने आपको और जादा strong किया जा रहा है for any kind of conflict और इसकी वजह से हो सकता है कि miscalculation हो और situation escalate हो जाए, ऐसा इस report में बताया गया है, इसके अलावा चाइना की जो military के plans हैं उसमें जिया कांग करके, जियो कांग करके village network सेट अप करने की बात भी है, जो अरड़ी वो कर भी रहा है in the regions facing India-China border, जिसके बारे में हमने पहले भी एक lecture में बात की थी, जिससे basically उदेश तो ये कह रहे है कि economic conditions को improve किया जाएगा और strengthen किया जाएगा अपनी position को उस area में, चाइना के फिलाल 628, जियो कांग villages हैं border पे in the Tibet Autonomous Region, और ये हो रहे हैं, ये बनाए गए हैं in accordance to the Chinese जो पकड़ है भारत के area में जो पकड़ है, उसको मजबूत करने के लिए, strengthen करने के लिए and to meet the goal of building Zio Kang और moderately well of society by 2021, ये कहा जा रहा है लेकिन ऐसा है नहीं 2019 से ये villages बनाए जा रहे हैं, बिल किये जा रहे हैं along the LAC, ये पूरा region है जहां पर ये बनाए जा रहे हैं पहले ये unoccupied थे लेकिन अब ये occupy हो गए है, dual income motive बताया जा रहा है जहां पर, they'll be used for double purpose, dual purpose for military usage also, सिर्फ लोगों के रहने के लिए community development नहीं हो रहा है, यहां पर military के लिए भी इसको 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 इस्तमाल किया जा सकता है ऐसा बताया गया है, कुछ villages हैं along the LAC and opposite the Lohit Valley and Tawang sector of Arnachar Pradesh अब ये residents के द्वारा occupy भी के जा चुके हैं, ये पूरा region है जहां पर हम बात कर रहे हैं, जहां पर ये occupancy भी आ गई है तो चाइना अपनी पकड मजबूत कर रहा है, अब चाइना ऐसा कर रहा है तो बदले में भारत का response भी आएगा हमारा भी प्लान है कि हम 663 villages को develop करें across the border, जो border areas हैं, उसमें modern amenities दे अंडर vibrant village program जो सरकार ने शुरू किया था कुछ समय पहले, यहां पर जो 17 villages हैं, उनको select किया गया था for the pilot project under the program along the border with China, कहां कहां पर लद्दाप, हिमाचल प्रदेश, उत्राकंट, सिक्केमा और अरणाचल प्रदेश, मतलब पूरे border areas में, तो हम भी जवाब के लिए तैयार हैं, पूरी तरह से, चाइना इस पर क्या कह रहा है, तो अभी हाल ही में क्या हुआ था, हमारे प्रदान मंत्री का अरणाचल दौरा था, सेला टरनल का यहां पर उद्धाटन हुआ, उसके लावा है कि भई हमें काफी चिंता है, ऐसा नहीं होना चाहिए, situation aggravate होगी, situation खराब होगी, यहां पर, quote unquote, चाइना के जो spokesperson है, foreign ministry के, उन्होंने काया कि इंडिया के जो यह moves है, यह complicate कर रहे हैं, border के question, situation को, और यह situation को और जादा खराब कर सकते हैं, between the two countries, ठीक है, यहां पर, Wong Wenbin ने काया है, in the briefing in Beijing, जहां पर उन्होंने अरवनाचल प्रदेश को refer किया, जैंगनान, जो कि वो Chinese में अरवनाचल को बोलते है, as Chinese territory, अरवनाचल प्रदेश किया है, Chinese territory है, जिस पर China हमेशा से ही बोलता है कि, अरवनाचल प्रदेश जो है, extended तिबद का हिस्सा है, और वो Chinese territory का हिस्सा है, जिसको लेकर हम भी बहुत clear है कि it is a part of sovereign India, यह हमारा हिस्सा है और इसको हमसे कोई अलग नहीं कर सकता, हमारा time भी विल्कुल clear है इसमें, अब अगर हम इंडिया की take की बात करें तो भारत की response का मने आपको बता है कि हम भी develop कर रहे हैं, इसके लावा हमने अप को claim किया था Southern Tibet का हिस्सा, तो भारत भी इस पूरे area में infrastructure improve करने के लिए काम कर रहे है, हाल ही में अगर हम example की बात करें तो जो सेला tunnel का inauguration हुआ है, वो एक example है यहाँ पर कि हम इस पूरा area है इस पे हमारे troops के movement को easier बनाने का प्रयास कर रहे हैं, because we are ready for everything and anything that comes from Chinese side, इसके अलाव अगर मैं Pakistan के बारे में बात करूँ तो report में point out किया गया है कि possible armed conflict हो सकता है, there is a possibility of armed conflict between India and Pakistan also in case of any provocation from Islamabad, अगर पाकिस्तान की तरफ से provocation होगी तो यहाँ पर भी conflict हो सकता है, दो फिलाल जो situation वो यह है कि 2021 के बाद से भारत और पाकिस्तान दोनों ही cease fire maintain करके रखे हुए है, मा काफी fragile है, उसको हम deny नहीं कर सकते, साथ में report में ये भी कहा गया है कि despite of the ceasefire, 2021 के बाद से जो ceasefire है उसको respect किया तो जा रहा है, लेकिन फिर भी दोनों ही देशों की तरफ से इस period को, जो ceasefire का period है, इसको बिल्कुल भी bilateral ties को improve करने के लिए, rebuild करने के लिए use नहीं किया गया है, क्योंकि दोनों ही देश अपनी domestic priorities में इतने जादा engrossed है, इतने जादा involved है कि इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है, तो ऐसे में अगर provocation आता है इसलामबाद की तरफ से, तो भारत पाकिस्तान युद्ध भी हो सकता है, ऐसी इस report में possibilities जताई गई है, कहा गया है कि जिस तरह से situation है, दोनों ही border areas में, there is a chance of war, आपको क्या लगता है, मुझे comment section में ज़रूर बताइएगा, दोस्तों UPSC prelims 2024 की अगर आप strategy जानना चाहते हैं, ताकि आप crack कर सकें इस exam को, तो वो आपको मिल जाएगी, हमारे description box में दिये गए link है, podcast का, उस podcast में, जहां पर आ I am sure कि आपके सभी doubts and confusions यहां पर clear हो जाएंगे, that will be all from my side, I hope you like this session, do not forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about the latest update, thank you so much, God bless, take care, bye-bye. कीजशिआ कर सकत्र внस maior कर दो अपरे कार कि जह जाएगी, हमेएगी में एल यहूदिक टա करोुद़िक, देसमेशने कावेशी नवडत्स सांप्स के एले है, कि हमेंumbिता है, कि एले लड़े हैं, शुिए ऄच, कोलेगने, होशipeशा तो दूदक हैं दापने के लएगी,